नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आपकी यूटूब चनल डॉक्टर एपी एजुकेशन पर, जहां हम लोग पढ़ रहे हैं भारते सिक्षा का इतिहास एवं विकास भारते सिक्षा का इतिहास पढ़ते हुए अभी तक हम लोगों ने वैदिक कालीन सिक्षा पदती का विस्तरत अध्यन किया हैं तब पाचाट वैदिक काल के बाद बौद कालीन सिक्षा का उद्वह हुआ और उसका संपूर्ण अध्यन हम लोगों ने किया ततुक प्रावंत हमने देखा कि कैसे मुस्लिम कालीन सिच्छा पदती में भारत की सिच्छा विवस्था में परिवर्तन और विवस्थाओं में परिवर्तन देखने को मिला अब अगर हम देखें तो आज का जो हमारा टॉपिक है उसको उसके अंतरगत हम पढ़ने वाले हैं आध्युनिक सिच्छा परणाली के प्रारंब में जिस टॉपिक को आज हम इस लेक्चर में कंप्लीट करेंगे वो होगा हमारा 1813 का आग्यापत्र 1813 के आग्यापत्र के बारे में चर्चा होगी तथा प्राच्य पाश्चात विवाद के मूल उदगम के विसेपर हम विस्तरत चर्चा करेंगे और संपूर्ण अध्यन करेंगे तो आईए पढ़ना प्रारंब करते हैं आध्यनिक सिच्छा पढ़ाली के बारे में पिछले लेक्चर में आप लोगों ने मुस्लिम कालीन सिच्छा पदती के बारे में अध्यन किया था मुस्लिम कालीन सिच्छा का प्रारंब बारा सौ से सत्रा सौ का समय माना जाता है 1669 से लेकर 1707 का उस समय औरंगजेब का सासन था औरंगजेब के सासन में काफी कट्रवादी नीतियां अपनाई गए जिससे मुगल समराज्जी का वैभो दीरे-दीरे समाप्त होना प्रारंब हुआ तद पश्चाद अनिक भारतवर्ट समय चोटे-चोटे राजा और बातसाम आपसी संकर्श करते रहे इसी समय भारत में प्रिवेस होता है कुछ यूरोपीय सक्तियों का तो चुकि हम 1813 एकदम से पढ़ते हैं और 1700 पर हमने खतम किया है मुस्लिम कालिन सिच्छा पतती को तो यह जो सौ साल का जो समय है इस दौरान क्या परिवर्टन या क्या परिपेक्ष रहे उनको थोड़ा सा कवर कर लेते हैं चुकि इतिहास को पढ़ने का जो तरीका है वो यही है कि क्रम से पढ़ा जाए तो जब आपने देखा कि लगभग 1500 से यूरोपीय सक्तियां आना प्र में है यूरोपीय सक्तियों का आने का वो कैसा है तो भारत में के लहम कहें कि सरुपर्थ में काली कटके तड़ पर उत्रा और वहां का तत्समय का राजा था जमोरिन के सासन ये समराज में ये राज छेत्र में यह उतरता है तो इस बिटे या अग्रेजों के आने से पहले भी कुछ यूरोप या यूरोपय सक्तिया या इसाई मिस्णरिया भारत में प्रवेश कर चुकी थी जिन में से सबसे पहला इस्थान पुर्टगालियों का है ये प्रश्ट पूछा जाता है कि सवर प्रथब यूरोपय सक्ति कौन सी भारत में प्रवेश किये तो को अपनाया है तो पुर्टगालियों में वास्को डिगामा आपको मैंने बताया कि जमोरिन के सासन्चेत्र में वो आता है और उस समय अपना व्यापार करने का नुमती मांगर प्रारम करता है अपना व्यापार इनका जो पहले यह जितने भी यूरूपिय वेक्ति यह तो एक कारी तो व्यापार था साथ साथ दूसरा अपने लोगों को पढ़ाने के लिए यह अपने धर्मगुरू लाते थे और धर्मगुरू जब भारत की दर्ती पर प्रवेश करते थे तो यह यहां के लोगों को भी अपने धर्म से प्रभावित किया करते थे और धर्म प पूछा जाए कि सबसे वास्त्वेक रूप से पुर्टगाली सक्ति का विस्तार किसके समय में हुआ है तो वो अल बुकर्ग इनका जो दूसरा गवर्नर था इसने पंद्रा सो से दस से लेकर के पंद्रा सो पंद्रा तक इसने सासन किया है परंतु इसी ने भारते महिलाओं के साथ यूरोपिय विक्टियों की साधिय का एक प्रस्ताव रखा जिससे पुर्तगालियों को बारत की देश में स्युक्रती मिल सके परंतु इसकी बहुत जदा ये नीती सफल हो नहीं पाई जैसा कि मैंने आपको बताया कि कई सारे धर्मगुरू भीनी के साथ आया करते थे तो आपने वरतमान समय में कई सारे कॉन्वेंड स्कूल के नाम देखे होंगे संटर फ्रांसिस जेवियर्स रॉबर डी नोमिनी तो ये जो फ्रांसिस जेवियर्स हैं और कोई नहीं इनके धर्मगुरू हैं और उन्होंने गाओं में घूम घूम कर इसाई धर्म का पचार क किया है और हिंदूों को इसाई बनाया काफी मात्रा में धर्म परिवर्तन का कारिया उन्होंने किया है अब पुर्तगाली प्रवेस किये हैं तो 1656 में इन्होंने गोवा में अपना 1656 यह पर लिग गया है लिग गलती से लिग गया है 1656 इसको आप लोग पढ़ेंगे 1656 का जो समय है उस 1656 में हम लोग पूर्टगालियों ने अपना छापा खाना खोला है उसके पश्चाथ फिर इनका जब सामरा ज्यादा बढ़ने लगा तो साजहा से इंसा संगर्स हुआ और उनको फिर साजहा ने भगा दिया और एक गुवा तक ही सीमित रहे फिर अनेक लोग आय जैसा मैंने आपको बताया लेकिन डच जो यूरोपिय सक्ती थे जो थे उन्होंने दर्म परचार के लिए शिक्षा को केंद्र या विद्याले को केंद्र नहीं बनाया उसके बाद डेन आये हैं डेन 1680 में आये हैं डेनों ने जो सिक्षा के चेतर में योगदान दिया है व वही भारत में आधनिक सिच्छा का प्रवड़ तक मारा जाता है अब डेन मिस्नरिया माने इंग्लिस मेडिया में स्कूल चला रहे वाले लोग उनके उस समय के जो व्यक्ति या जो लोग आते थे वो फिर इसी समय इंग्लेंड में इस्ट इंडिया कंपनी के स्थापना हो रही थी और इस्ट इंडिया कंपनी 71 दिसंबर 1600 में बनाई गई फिर वह भारत में प्रिवेश करती है इसने 1611 के मचली पट्टम और 1613 में सूरत में अपने कारखाने खूलना प्रारम किया और व्यापार अपना स्थापित करने में सफल रहे इस तरीके से आपने देखा कि कि इस प्रकार से भारत में जो भारत की सोने की चिडिया थी इस सोने की चिडिया के को विदेशी आक्रमन कारियों ने इसकी पूरी आत्मा को जगजोर कर लग दिया था इसी समय बारत की जो ग्रंत थे या सिच्छा संबंदी चुकि पदती हम पढ़ रहे हैं सिच्छा के ब अक्सफोर्ड विश्विद्याले में 1636 में खोला गया है और लगबग आपसे कहा जाए या पूछा जाए कि प्रतम विद्याले अंग्रेज विस्नरी भी आएंगे विस्नरी मतलब धर्म गुरू इनके जो विद्याले जो भी देखे विस्नरी जो आते हैं ये विस्नरियां भ से अपना रास्ता चुना क्योंकि आपने देखा कि वैदिक काल और बौधकाल में एक विस्तरत और बहुत ही समरद सिच्छा विरस्ता भारत से पनप चुकी थी परन्तु इस्लामिक आक्रवनों के बाद आपने देखा कि किस प्रकार से भारत के अच्छे-अच्छे पकालेओं को जला दिया गया उनकी अध्यापकों की हत्या कर दी गई और इसकी वज़े से संपूर्ण जो सुच्छा पदती देश के विक्तियों में जिसका अध्यान कर रहे थे वो उसको पर रुकावट लगी और नई विवस्था भी लागू हुई परंतु उस विवस्था चुकि यह विदेशी विवस्था थी जिसको भारत की लोगों ने बहुत अच्छे मन से सिवकार नहीं किया तो जब दो तीन अब उसके बाद फिर यूरोप के लोग आए हैं इन्होंने अपनी सिच्छा विवस्था की प्रयास करने लगे तो दो तीन चार प्रकार की सिख् अच्छित हैं और इनको सिक्षा और ग्यान विज्ञान का कोई विसेश ग्यान नहीं है यह बड़ा कारण है भारत में जो लोग यह असक्षित कहेंगे आगे हम लोग चर्चा करेंगे उसका बड़ा कारण है तो ठीक है यह लोग अपना पहला विद्याले खोलते हैं सिर्फ और सिर्फ व्यापार कर रहे हैं और अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए 1813 पर मैं आउंगा पर 1813 से पहले थोड़े जो प्रयास हैं उनको भी समझ लेते हैं वो बहुत चोड़ा सा तौपिक है उसको हम लोग अभी कवर कर लिए तो 1673 में पिंगल महोदे थे उ अब जो 1698 में में इनको 1698 में जो अग्या पत्र प्राप्त हुआ उस अग्या पत्र में कहा गया कि आप अपने किले च्छावनी जहां भी आप रह रहे हैं अपने करखाने वहां पर आप स्कूल खोलिए विद्याले खोलिए और वहां पर पादरी रखिए और इसाई धरम क कि सिक्षा और अन्या सिक्षा विवस्ताएं भी वहां पर चलनी जाहिए ठीक है फिर धीरे धीरे इनका व्यापार के साथ साथ राजनेतिक इच्छा सक्ती भी इनकी जागरत हुई और आप इतिहास में पढ़ते हैं प्लासी और बक्सर का दो निर्नायक युद्ध जहां से अ जगबग आधेज शेत्र में अंगरी जोने अपना अधिकार शेत्र स्थापित कर लिया था चुकि अब जब अधिकार कर लिया है यहां पर इन्होंने व्यापार के साथ साथ राजनेतिक तो अन्या विवस्ताओं की भी जिम्मेदारी इन ही पर जाएगी अब बंगाल में क अपने धर्म का पचार प्रसार करने से पहले यह जो यहां पर इस्थापित धर्म उनकी आलोचना करना प्रारम करते हैं तो इन्हीं में से कुछ लोग हैं एक सीरामपुर जगह थी बंगाल में बेदनी बोलेंट इंस्टिशन नामक संस्था की इस्थापना की और जिसमें केरे वार्ड मार्समैन ये तीन लोग थे जन्होंने हिंदु धर्म की अलोचना की इसलाम धर्म की अलोचना की मुहमद साहब को जूठा पैगंबर कहा ऐसी बात कहते ही भारत में विद्रो उठ गया बिल्कुल जाहिर से बात है किसी के दर्म पर आप बात करोगे तो तो वि मिसनरी थे धर्म गुरू थे इनका काम था क्या धर्म पचार करना तो इनके और पीश्ट इंडिया कंपनी के जो अधिकारी थे इनके बीच में आपस में तनातनी हो गये तो जब बिद्रो स्था पे बिद्रो हो गया तो उनका जो उस समय का गवर्णर जनरल था लौड था कि अगर मूल जनता अगर कहीं पर आप एक बात और जानिएगा यह जो भारत में कितने भी सारे युद्ध हुए हैं इन सभी युद्धों में संपूर्ण भारती जनता सम्मिलित नहीं रही एक हमारे हैं कहावत है कि को नेप होए हमें कहानी को राजा होगा हमसे का मतलब ह तो प्लासी और बकसर का युद्ध हो रहा था एक खेत में अगले मैदान में लोग अपने खेती कर रहे थे तो इस तरीके लोग वहां देख भी रहे थे किनारे बैठे हुए कि कौन जीतेगा तो यह देश का हाल था उस समय और अभी भी कुछ ऐसा ही इस्तिती है तो थोड सासन करना कटिन हो जाएगा इस द्रश्टी से फिर उनको बाहर बिजा गया तो वह इंगलेंड में पहुँचकर भी अपना जो धर्म पचार करने का जो मांग थी वह वहां पर अंदोलन चलाना सुग कर देए यहां तो उनकी दाल गली नहीं तो उनको एक नेता भी मिल गए बहां पर चार्ल्स ग्रांट थे चार्ल्स ग्रांट इसाई मिस्नरियों का नेत्रत्व कर रहे थे इंगलेंड में कमपनी के विरुद्ध तो अब आने वाला था 1793 में कमपनी के लिए अग्या पत्र इसी लिए जदा बवाल मचाये थे यह लोग तो 1792 में चाल्स ग्रांड इसने एक अपनी पुस्तिका इंग्लेंड में ही प्रकासित की भारतियों के नाम से और उसमें भारतियों की अज्ञानता को दूर करने के पांस सुझाओ दिये यह भारतियों को मुर्ख मानते थे और इनका कहते थे सब असिच्चित हैं इनको सिच्छा देना बड़ा जरूरी है और इन्होंने कहा कि पांस सुझाओ दिये हैं अंग्रेजी को सिच्छा का माध्यम उचित विवस्था अंग्रेजी भाससाहित पढ़ाया जाए ग्यान विग्यान पढ़ाया जाए और भारत में इसाही धर्म का व्यापक रूप से प्रचार पिसार किया जाए तो भईया जोड़ना चाहिए संसदस था यह लेकिन उसी संसद में विरोधी पच्छे का भी एक विक्ति था रेंडल जेक्सन यह ज्यादा ताकत मलब बावकाली था इसलिए इसका जो विरोध था इसके विरोध के कारण सत्रा सो तिरानबे में इसाही मिस्तरियों की दाल नहीं गली और इन्हें धर्म परचार की या सिच्छा के परचार परसार की माधियम से धर्म के परसार की छूट नहीं मिल पाती है और फिर अपना अनसन करेंगे मुखब कलभा बैटेंगे तो इस सतरा सो तिरानवे से ले करके अठारा सो तेरा तक के जो समय है उसमें सरीफ और जाले ही विक्तिवद रूप से इस्थापित किये गए हैं तो कल्कत्ता मदर्सा में 1789 में बंगाल के ततकालिन गवंटर वारन हैंस्टिंग ने बनवाया ये पूछा जाता है कल्कत्ता मदर्सा 1781 1781 फिर 1791 में आई यह बनारा संस्क्रित कॉलेज जोनलत्रन डंकन जी दौरह पनवाए गया विलियम फोर्ड विलियम कॉलेज 1800 में बनवाए गया लौड वैला जोली के दौरह और फुर्ड फोर्ट सेंट जोर्ज कॉलेज 1818 चेन्नाई में ये उतना महत्तपूर नहीं हैं लेकिन ये तीनों कॉलेज आपके लिए कलकत्ता मदर्सा बनारा संस्कित कॉलेज और फोर्ड विलियम कॉलेज ये तीनों बहुत महत्तपूर है जो परिच्छाओं में पूछे जाते हैं अब भाई 20 साल तक लगबग इसे चलता रहा खेल फिर समय आया एक नया 1813 का 1793 के बाद अब ये हमारा मूल टॉपिक है तो 1813 का जब फिर से वहां पर पास होना था तो ये फिर अपना हला मचाना शुरू किये एसाई मिसनरियन अपने नेता के परयासों में तो प्रश्न बनता है कि इस्ट इंडिया कमपनी का आग्या पत्र कितने वर्सों के बाद पुन्रावित्टी हे तूं इंग्लैंड पार्लियमेंट में पेस होता था तो वह से से का 1023 में के 20 वर्स बाद 8118 में कमपनी के आग्या पत्र में तीन धाराएं और जोड़ी गई अब इसाई मिस्णर्यों को सिछ्छा प्रसार की स्वतनत्रता दे दी गई है अठारा सो तेरा के आग्या पत्र में अब चाल्स ग्रांट इसका नेतर तो कर रहे थे और भारत में इसाई मिस्णरियों के द्वरा कॉन्वेंट स्कूल के माध्यम से भारत में सिक्षा विवस्था प्रचलित होगी इसी लिए आधुनिक सिक्षा का भारत में आधुनिक सिक्षा का जनक भी चाल्स ग्रांट को कहा जाता है यह प्रशन पूछा गया फिर एक बात तो कह दी एक तो छूड मिल गई इसाई मिस्णरियों को सिक्षा का प्रचार प्रचार करन लेकिन ऐसा कहते तो लोग वैस्विक रूप से बात स्विकार ना होती लेकिन इसलिए यह सिक्षा कह रहे थे तो दूसरा कहा गया कि भाई इस्ट इंडिया कंपनी का जो दायत तो है वो दायत तो रहेगा जनसाधान की सिक्षा विवस्था करना चुकि आप वहां पर कर ले इसलिए आपको वहां के लोगों को सिक्षत करने का भी उत्तरदाय तो बनता है तो एक तो यह दूसरा काम मिल गया एक काम मिल गया कि इसाई मिस्णरियों को खुली छूट मिल गई दूसरा मिल गया क्या कि जनसाधान की सिक्षा विवस्था का उत्तरदाय तो किसे दे दिय गया दे दिया गया आपको अठासो तेरा के अग्या पत्र में इस्ट इंडिया कमपनी को दिया गया फिर एक अठासो तेरा का जो अग्या पत्र था उसकी धारा थी 43 धारा 43 में एक सब्द था साहित्य के रख रखाओ और भारती विद्वानों के पुत्साहन एवं ब्रिटिस सासित छेत्र में रहने वाले ब्रिटिस का जहां तक सासन है वहां पर रहने वाले लोगों को ज्ञान या विज्ञान का ज्ञान कराने के लिए प्रतिवर्स एक लाख रूपय की धन्रासी खर्च की जाएगी एक लाख रूपय की विवस्ता की गई तो भारत तिरालिस में जो साहित सब्द था और भारते विद्वान सब्द था जिसके प्रोच्छान और विकास के लिए एक लाख रूपया खर्च होना था इसको लेकर लोगों में मतभेद हो गया चुकि बीस साल के लिए आ गया था अ भारत में अब यहां पर इस धाराट 43 के साहित और भारते विद्वान पर विवाद प्रारम हुआ इस विवाद का मूल कारण जो था वो यह लोग कह रहे थे कि जो सिक्षा का स्वरूप माध्यम और विवस्था हैं इसमें प्राच्च भारत की जो मूल बारत की एक अपनी संस्क्रती सब्वेता और भासा है तो हमें यहाँ पर नई यूरोपिय भासा के माद्यम से सिच्छा देने की कोई आसकता नहीं है अगर हमें यूरोपिय ग्यान कराना भी है तो इन्हें इनकी मात्र भासा में करना चाहिए लेकिन एक दूसरा धड़ा भी तो हमें इनकी भासा का प्रयोग करने की जुरूद नहीं है हमें अपनी भासा के माध्यम से ही इनको अपना ग्यान कराना चाहिए इन्होंने पूरी तरीके से वो नीती अपनाई कि किसी भी देश के अगर वैबों को समाप्त करना हो तो उसके पहले तो संस्क्रिति और सब्व करेज कर रहे थे और इसी बात को लेकर भारत में दो धड़े और दो विचारधाराय उत्पन हुई जिसे प्राच्यवाद और पास्चात्यवादी विचारधारा कह जाता है ठीक है तो प्राच्यवाद का जनम कहँ से होता है अठारा सो तेरा के और भारते विद्वान सब्द को लेकर के भारत में दो प्रकार की विचारधाराईं बनी एक विचारधारा को प्राच्च वाधी विचारधारा कहा गया प्राच्चवादी जो लोग थे उसमें ऐसा बिलकुल नहीं है कि ये भारतिये हैं वो विदेशी हैं यहां पर इंग्लेंड या जो इस्ट इंडिया कंपनी के जो लोग थे जो सिच्छा दवस्ता का काम यहां पर कर रहे थे उनहीं लोगों के आपसी म अपनेता जो था वो प्रिंसिप था प्रिंसिप प्राच्वादी दळका नेता था यह बंगाल की सामान लोग सिच्छा समेडिका सच्युग करता ह। अन्य लोगों का भी नाम है वारेन हंस्टिंग इंदोने में जॉनेथन डंकन बरारा संस्कित कॉलेज की स्थापना की वारेन हंस्टिंग आपके कलकत्ता मदर्सा के बारे में हैं अपने देखा लॉड मेंटो समिती का एक मंत्री था विल्सन ये सब लोग प्राचवादी लो दो प्राचवादी और प्राचवादी की विचारधारा को इसपश्ट करते हुए टी एन सिक्फेरन लिखा है कि प्राचवादी ये मानते थे कि जब भारतियों की अपनी स्वयम की प्राचीन एवं भवे संसकती है तब उनको अन्य देश की भासा एवं साहितिका ग्यान कर राने के लिए बाध्य करना दोस्फ non निति है प्राचवादी और पास्चारध में बिचारधा को सपश्ट करते हुए डॉक्टर स्रीधャर मुको पाध्याइब फिर से लिखते हैं कि प्राचवाद्यों का कहना है कि इस धारा के साहित सब्द के अंतरगत केवल अर्भी और संस्कत साहित और भारते विद्वान का अर्थ इन दोनों भासाओं में से किसी भासा का विद्वान पास्चात वादियों के नुसार इन दोनों सब्दों का अर्थ इतना संकीन नहीं है साहित सब्द में अंग्रेजी का भी विशे सिस्थान है तो जो धारत 43 में दो सब्द हैं साहित्य और भारते विद्वान पाश्चात वादी कहते थे कि भारत में उस समय अरबी और संस्क्त दो भासाइं प्रचलित थे दो भासाओं के साहित्य भी थे और दो भासाओं के विद्वान भी थे तिसरा ये लोग थे जो यूरोप से आये थे अंग्रेजी भासा का साहित थे था और अंग्रेजी भासा के विद्वान थे तो जो प्राच्चवादी लोग थे वो कहते थे कि जो इस एक लाग रुपिया है वो भारत की अरबी और संस्कित भासा के साहित्य के विकास के लिए आया है और अरबी भासा और साहित्य के विद्वान के विकास के लिए आया है परंतु पाश्चातवादी कहते थे कि यह जो अरबी भासा और संस्कृत भासा की बात आप कर रहे हैं यह सिर्फ इन्हीं के लिए नहीं है अपे तु अंग्रेजी भासा के लिए भी यह पैसा खर्चा होना चाहिए और अंग्रेजी भासा के विद्वान पर भी के विकास के लिए भी यह पैसा खर्चा होना चाहिए इसी को लेकर मद्भेद बनता है और प्राच्चवादी और पाश्चातवादी विचारधाराएं बनती हैं आपने देखा इस पश्ट्रूप से ठीक है तो आगे फिर यह विवाद चलता रहा और अंदोलन पर अंदोलन चलते रहे लोग इसी समय इसाई मिस्दरिया दीरे से अपना काम भी करती रहें इन्होंने अपने सिच्छा के तीन केंद्र बना लिए एक बंगाल में बनाया दूसरा इन्होंने बंबाई को बनाया और तीसरा मद्रास को बनाया तीन पॉइंट इन्होंने बना लिए बाद में दो और बनेंगे आपका पंजाब भी होगा और संयुक्त प्रांत भी होगा बात की बाद है 1842 के बाद उत्रपश्यम प्रांत आएगा तो इन्होंने तीन सेंडर अपने बनाया और तीन सेंडर पे अपना-पना मिस्नरियां जो तीन अलग-अलग थी कौन-कौन सी थी यह देखते हैं बंगाल में बेसिस्ट मिस्न सुसाइटी इसने सीरामपूर कॉलेज की स्थापना की 1817 में और 1820 में विसब कॉलेज की स्थापना की बंबाई में अमरीकन मिसन सोसाइटी सक्रे थी मदरास में चर्च मिसनरी सोसाइटी सक्रे थी और जिसने मदरास के छित्र में लगबग 15-1830 के बीच लगबग 107 स्कूल खोले तो इस समय जो विद्याले खोलने वाले लोग थे बीस साल के लिए लड़ते रही आराम से इस समय भी जो गैर इसाई मिसनरी संगठन के लोग भी थे जो विद्याले खोलते थे और विद्याले के विवस्था खलवाते थे उन में से एक थे बिटिस के लोग यानि जो इस्टेजिया कंपनी का इधिकारी थे दूसरा भारतिये भी अपने जो विवस्था या सामर्थ के अनुसर विद्याले के स्थापना करवाते थे उन्हीं में अगरणी नाम है राजा राम मोहन राय का जिन्होंने 1817 में हिंदू कॉलेज की स्थापना की उन्होंने कलकत्ता समाज और कलकत्ता विद्याले समाज की स्थापना की और राजा राम मुहन राय को ही भारत के पुनर जागन का अग्रदूद भी कहा जाता है प्रशन पूछा जा चुका है लेकिन यह बाद आप समझेगा कि राजा राम मुहन राय काभी अच्छे समास सुधारक भी थे और यह कहते थे कि हमें भारत संस्कृत के पढ़ने के बाद ही हम यूरोप के सभी ग्यान विग्यान को सीख सकते हैं इस तरीके से इनका नाम प्राश्चात वादियों में भी आता है यह बात थोड़ा सा समझेगा आप लोग और यह रादराम मुहन राय के बारे में हुआ एक पूना संस्कृत कॉलेज भी स्थापि लगबग साथ परसंट ही रहा तमाम प्रयासों के बाद भी तो इस तरीके हैं आपने देखा कि 1813 का अग्यापत्र हमने पढ़ा है और 1813 के अग्यापत्र से तीन बाते हैं हमारे सामने समझ में आती हैं कि एक तो 1813 के अग्यापत्र में इसाई मिस्णरियों को सिच्छा के अग्यापत्र में इसाई मिस्णरियों को धर्म प्रचार के खुली छूट दी गई तो 1813 की अग्यापत्र में ये शुकृति इनको मिल गई थी 1793 वाले में नहीं मिली थी फिर जन साधान की सिक्षा विवस्था का जिम्मा इस्ट इंडिया कंपनी पर कब सौपा गया वो भी 1813 को ही सौपा गया और तीसरा सबसे महत्रपूर्प्रश्णा की प्राच्च पास्चात विवाद का जन्म किस आग्यापत्र से हुआ है तो वो 1813 की आग्यापत्र से हुआ है और 1813 के धारा 43 में वर्नित साहित और भारते विद्वान सब्द के पर जो एक लाग रुपिया की विवास्था की गई है उसको लेकर के विवाद उत्पन हुआ है ठीक है अगला प्रस्ट बंता है कि 1813 में कितने रुपए की विवास्था की गई थी तो एक लाग रुप अगला जो ऑक्लेंड आएंगे वो कुछ धनराज की विवस्था करेंगे जिसकी विज़े से इस विवाद पाश पाच्च पाश्चा विवाद का अंत होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करिए मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में जहां पर हम डिसक्स करेंगे 1833 का आग् ही गई हैं और कुछ विद्याले स्थाप्रित हुएं और एक नए विवाद का भी प्रारम्ब हो चुका है इसको हमने आज समझा है अगले वीडियो में 1833 को पढ़ेंगे तब तक के लिए भारत मता की जय है